अन्ना के आंदोलन से जो चेहरा उभर कर सामने आया, उसे लोगों ने दिल्ली का मुख्यमंत्री तक बना दिया। नाम Arvind Kejriwal. इस शख्स ने नई राजनीति शुरू करने की बात कही थी, लेकिन वक्त बीतता गया और केजरीवाल एक शातिर राजनेता के रूप में उभर आए। Loksabha चुनाव नजदीक है तो फिर से केजरीवाल के पिछले बयान याद आ रहे हैं, जो वो राजनीतिक करियर के शुरुआत में दिया करते थे। केजरीवाल ने एक बार बच्चों की कसम खाकर कहा था कि वो कभी बीजेपी और कांग्रेस से गठबंधन नहीं करेंगे। हालांकि ये कसम उन्होंने अपने राजनीतिक फायदे के लिए कुछ समय बाद ही तोड़ दी और एक बार फिर वो वही करने जा रहे हैं। जिस पार्टी के खिलाफ बिगुल बजाकर उन्होंने राजनीति की शुरुआत की, उसी पार्टी के साथ वो फिर से गठबंधन करने जा रहे हैं। चर्चा इस बात की है कि दिल्ली की सात Loksabha सीटों के लिए कांग्रेस और आम आदमी पार्टी में डील फाइनल हो रही है। एक महत्वपूर्ण बैठक होगी जिसमें Rahul गांधी, प्रियंका गांधी और Shila Dixit भी मौजूद रहेंगे और केजरीवाल से सीटों का गणित सुलझाया जाएगा। केजरीवाल ने चुनाव के वक्त रॉबर्ट Vadra से लेकर कांग्रेस के कई नेताओं को भ्रष्टाचारी कहा था। सबूत दिखाते फिरते थे, लेकिन सत्ता खतरे में दिखी तो फौरन पाला बदल लिया। कांग्रेस के नेताओं ने भी सुर बदलने शुरू कर दिए हैं। Shila Dixit ने हाल ही में कहा था कि उनकी पार्टी दिल्ली में अकेले चुनाव लड़ेगी, लेकिन एयर स्ट्राइक के बाद जिस तरह से माहौल बदला है, उसने फिर से इन नेताओं की नीयत साफ कर दी है। Bureau report, newsofindia.